देखिए Class-10th की Exercise-12.2 का जो क्वेश्चन नंबर 7 है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है a chord of a circle of radius 12 centimetre subtends an angle of 120 degree at the centre, find the area of the corresponding segment of a circle. तो क्वेश्चन के अंदर हमसे बोला गया है कि एक सर्किल है, उसकी रेडियस 12 सेंटीमीटर है और उस सर्किल में एक कॉर्ड है जो सर्किल के सेंटर से 120 डिग्री एंगल बनाती है। Find area of the corresponding segment of the circle. तो तब हमें जो है वो कोरस्पॉन्डिंग सेगमेंट का area फाइंड करना है, ठीक है। अब देखिए बहुत से बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कोरस्पॉन्डिंग सेगमेंट क्या है, यहाँ पे माइनर और मेजर क्यों नहीं दिया गया। तो आप एक बात हमेशा ये ध्यान रखें कि अगर आपको एंगल 180 डिग्री से कम दिया हुआ है और आपसे फिर सेगमेंट का area निकलवा रहा है, ठीक है, फिर आपसे कह रहा है कोरस्पॉन्डिंग सेगमेंट आप निकालें, तो आप हमेशा ध्यान रखें 180 डिग्री से कम अगर एंगल है तो आपका जो area निकलेगा सेगमेंट का वो माइनर सेगमेंट निकलेगा। और अगर आप जो है एंगल को 180 डिग्री से बड़ा लेते हैं, नहीं क्वेश्चन में अगर 180 डिग्री से बड़ा एंगल दिया हुआ है हमें और तब हम उस एंगल को लेकर के सेगमेंट निकालते हैं, तो तब जो वो ए, जो सेगमेंट का जो सेगमेंट निकलता है वो, वो मेजर सेगमेंट निकलता है, ठीक है। तो अब कोरस्पॉन्डिंग सेगमेंट का मतलब ये है कि यानी कि जो एंगल गिवन है उसके हिसाब से आपको सेगमेंट का area यहाँ पर फाइंड करना है। और यहाँ पर एंगल कितना है 120 डिग्री, और जब 120 है तो ये 180 डिग्री से कम है तो कौन सा सेगमेंट निकलेगा, माइनर सेगमेंट निकलेगा, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर आर कितनी लेंगे 12 सेंटीमीटर और थीटा आपके पास 120 डिग्री रहेगा और कोरस्पॉन्डिंग सेगमेंट का आप area यहाँ पर फाइंड कर देंगे। तो देखिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। हमारे पास आर है 12 सेंटीमीटर और थीटा है 120 डिग्री, तो the area of the corresponding segment, अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, R square upon two into pi theta upon 180 minus sine theta, ठीक है। अब यहाँ पर आप इसकी वैल्यू रखें, आर की वैल्यू कितनी थी 12, तो 12 टू दी पावर 2 और अपॉन में कितना आ जाएगा 2, और अपॉन पाई की जो वैल्यू हमें रखनी है यहाँ पर 3.14 रखनी है, क्वेश्चन में बोला गया है। थीटा हमारे पास है 120 डिग्री और अपॉन में कितना है 180 माइनस साइन 120 डिग्री, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखें 12 टू दी पावर 2 का मतलब होता है 144 और अपॉन में कितना आ जाएगा 2, और यहाँ पर अगर देखते हैं हम 0 से 0 कट जाएगा, सिक्स टू, सिक्स से 2 टाइम 12 कट जाएगा और ये 3 टाइम कट जाएगा। तो यहाँ पर 2 से जब हम 3.14 की मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर ज़ा एट और टू वन ज़ा टू और पॉइंट टू थ्री ज़ा सिक्स और अपॉन में 3 है हमारे पास माइनस। अब देखिए यहाँ पर है साइन 120। एक बात का ये ध्यान रखा करें आप कि जब भी साइन के साथ 90 से बड़ा एंगल आ जाया करे तो आप इसको 90 प्लस में तोड़ लिया करें, यानी कि 120 को आप लिख सकते हैं 90 प्लस कितना 30, ठीक है। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, 2 से ये तो कट जाएगा, ये 7 टाइम्स और ये 2 टाइम यानी कि 72 यहाँ पर आ जाएगा, और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा सिक्स पॉइंट टू एट और अपॉन थ्री और माइनस साइन का आप क्या करा करेंगे अगले स्टेप में, साइन को यहाँ पर कोस लिख करके नाइन्टी को हटा करके जो भी एंगल इसके साथ हुआ करेगा उस एंगल को यहाँ पर आप लिख देंगे, ठीक है। अब सेवेंटी टू को आप ऐसे ही रखें, यहाँ पर अगर देखते हैं तो सिक्स पॉइंट टू एट और अपॉन में थ्री और माइनस कॉस थर्टी जो होता है आपका, कॉस थर्टी की जो वैल्यू होती है वो under root three upon two होती है। यहाँ पर जो है अब जब आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम में कितना आ जाएगा, सिक्स एलसीएम आ जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स तो टू एट ज़ा सिक्सटीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स और माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री की मल्टीप्लाई जब थ्री रूट थ्री से करेंगे तो थ्री रूट थ्री आ जाएगा। अब अगर हम देखते हैं तो इस सिक्स से कट जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पर ट्वेल्व आ चुका है और यहाँ पर आ चुका है ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स और माइनस थ्री मल्टीप्लाई और रूट थ्री की भी वैल्यू हमें क्वेश्चन में गिवन थी, कितनी थी, वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, ट्वेल्व को आप ऐसे ही रखें और ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स को आप ऐसे ही रखें, माइनस इनकी मल्टीप्लाई कर लें, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, कैरी टू, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री और टू कितना आ जाएगा फाइव पॉइंट, ठीक है। अब जब आप इसे इसमें से माइनस करेंगे, जब हम ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स में से जब इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सेवन पॉइंट थ्री सेवन और जब आप इसकी जो है मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा eighty eight point four four centimetre square, ठीक है। तो ये जो है ये इस सेगमेंट का area आ चुका है, यही इसका आंसर हो जाएगा।